जनरल साइंस सामान्य विज्ञान को पढ़ने की बेस्ट टिप्स कैसे पढ़ा जाए कि अच्छे से अच्छे नंबर आ जाए, कोई भी हमारा क्वेश्चन गलत ना हो। एक चीज़ मैं क्लियर कर लेता हूँ, जनरल साइंस सामान्य विज्ञान क्या कोई भी सब्जेक्ट हो इस तरीके से पढ़ोगे तो आपके एक भी नंबर नहीं कटेगा, सारे क्वेश्चन आप कर दोगे। तो आपको क्या करना है कि देखो एक चीज़ क्लियर कर लेता हूँ कि जनरल साइंस में तीन है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मोस्टली तीन सब्जेक्ट है। हर सब्जेक्ट में बारह से तेरह चैप्टर है। फिजिक्स के भी बारह तेरह चैप्टर होंगे, केमिस्ट्री के भी तेरह चौदह चैप्टर होंगे और बायोलॉजी के भी तेरह से चौदह या पंद्रह चैप्टर, मैक्सिमम पंद्रह पंद्रह चैप्टर हर एक सब्जेक्ट में। तो आपको क्या करना है कि एक चैप्टर पहले अच्छे से सीरियसली तरीके से पढ़ लेना, एक से दो बार रीडिंग लगा लीजिए, चाहे ऑनलाइन कोई कोर्स परचेस कर रखा है तो वहाँ से देख लीजिए। ठीक है भाई, ऑनलाइन कोर्स परचेस कर लिया, वहाँ से पूरी क्लास देख ली पर्टिकुलर चैप्टर की। अब हमें क्या करना है कि सेकंड चैप्टर को नहीं पढ़ना है। जो हम मिस्टेक करते हैं वो ये करते हैं कि हमें सेकंड चैप्टर पर नहीं जाना। फर्स्ट चैप्टर आपने पढ़ा है, ठीक है, पढ़ लिया, तो इसके बाद क्या करना, उस चैप्टर के सारे प्रीवियस ईयर लगाओ। एसएससी के एग्जाम में जो साइंस के क्वेश्चन पूछे गए वो लगाओ, रेलवे के जितने भी एग्जाम हुए उनमें से क्वेश्चन सोल्व करो। कई बार आप देखोगे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हो, क्वेश्चन रिपीट के रिपीट चलते, क्योंकि क्वेश्चन कितने बन जाएंगे एक चैप्टर से, मुश्किल से चालीस से पचास क्वेश्चन बनेंगे, उससे ज़्यादा किसी भी चैप्टर से क्वेश्चन नहीं बनते हैं। तो पचास क्वेश्चन उस चैप्टर के कर लिया, उसके बाद मॉक दे दीजिए, तो मॉक में और हो जाएगा क्लियर कि यार मेरे पचास क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिया और मॉक में भी वही क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, वो के वो क्वेश्चन सेम टू सेम आएंगे। ऐसे हर एक चैप्टर के स्टडी कीजिए और उस चैप्टर के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर दीजिए। फाइनली इतना हर एक सब्जेक्ट के सारे चैप्टर के टेस्ट देने के बाद पंद्रह चैप्टर करता हूं तो पंद्रह इंटू फिफ्टी करता हूं तो कम से कम आठ सौ आठ सौ क्वेश्चन एक सब्जेक्ट से बन रहे। तो आठ तिया चौबीस, दो से ढाई हज़ार क्वेश्चन पूरी साइंस से बनते हैं। क्वेश्चन ढाई से तीन हज़ार से बाहर कुछ नहीं आता है। मेरे चैनल को ज्वाइन जरूर कर लेना, मैं दो हज़ार क्वेश्चन की सीरीज लेके आया हूँ, वहाँ से सारे क्वेश्चन मोस्टली हो जाएंगे। तो अब क्या करना है, चैप्टर वाइज करने के बाद आपको क्या करना है, फिर कंबाइंड साइंस का पेपर देना है, समझ रहे हो। फिर कंबाइन देना जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों सब्जेक्ट के एक साथ क्वेश्चन ऊपर से धमाधम आ रहे कि ये क्वेश्चन बायो के इस चैप्टर से आ गया, एक इस चैप्टर से आ गया। तो उसमें अब आपको कॉन्फिडेंस बूस्टअप करना है कि भाई डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहे थे, मैं कंफ्यूज नहीं हो रहा हूँ। तो इतनी प्रैक्टिस करने के बाद आप जाओगे ना एग्जाम में, आपका एक नंबर नहीं कटेगा, क्योंकि आप उस चीज़ के लिए प्रिपेयर हो गए, टेस्ट दे दिए आपने, उस चैप्टर के सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए। अगर मैं बात करता हूँ that is about the blood, question के क्या चांस है, ब्लड की पीएच कितनी होती है, दैट इज सेवन पॉइंट फोर ब्लड की पीएच होती है। ब्लड में क्या होता है तो देखिए क्या होता है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट, प्लाज्मा होता है। इसमें वाटर का परसेंट प्लाज्मा में कितना होता है, नाइन्टी टू से नाइन्टी एट परसेंट कितना होता है, ये आपको टिक लगाना है, ठीक है। सिक्सटी परसेंट होता है, सेवेंटी परसेंट होता है, ये क्वेश्चन ऐसे बन जाएगा। इसके बाद आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट का नेम क्या है, इरिथ्रोसाइट, थ्रोम्बोसाइट, ल्यूकोसाइट, ठीक है, इस तरीके से। डब्ल्यूबीसी की लाइफ कितनी होती है, एक सौ बीस दिन की होती है, आरबीसी की दस से बीस दिन की होती है, क्लियर है। लॉन्ग लाइफ होती है डब्ल्यूबीसी की। अब इसमें आता है कि इसमें प्लेटलेट काउंट किसमें ज़्यादा होती है, ठीक है, इनकी कमी से कौन सी बीमारी हो जाएगी।
ठीक है, ब्लड ब्लड का इतना पढ़ा, ब्लड में कौन सा होता है ऑक्सीजन कैरी करता है, हीमोग्लोबिन क्या होता है, इसका कलर रेड कलर का क्यों होता है, ये सारे क्वेश्चन 10 से 15 क्वेश्चन में पूरा ब्लड निपट जाएगा। इसके बाद ब्लड ग्रुप की रिसर्च किसने की थी, फिर आएगा A B A B O blood group है, कौन सा ब्लड ग्रुप हम दे सकते हैं, डोनेट कर सकते हैं, कौन सा ब्लड ग्रुप हम ले सकते हैं, यूनिवर्सल डोनर यूनिवर्सल एक्सेप्टर कौन सा है, और इसके बाद आर एच फैक्टर आता है, रेशियोज मंकी, मतलब एक चैप्टर से 4 से 5 क्वेश्चन बनेंगे। इस तरीके से आप स्टडी करोगे ना, मैं कह रहा हूँ एक नंबर नहीं कटेगा, जितने क्वेश्चन बन रहे हैं या फिर जितनी लाइन पढ़ रही है खुद क्वेश्चन क्रिएट कर लो। इससे बाहर एग्जामिनर क्वेश्चन कहाँ से लाएगा? हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, हर एक चीज में यही करना है। हिस्ट्री में तो मैं कह रहा हूँ क्वेश्चन फिक्स होते हैं, हिस्ट्री में क्या लाएगा? हिस्ट्री तो एक ऐसी सब्जेक्ट है जो कांस्टेंट है, कभी कुछ वेरिएशन आया ही नहीं है, क्वेश्चन जो फिक्स है वही देना। महाराणा प्रताप के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन चेंज हो जाएगी क्या 1-2 साल बीतने पर? तो आपको पर्टिकुलर एक एक टॉपिक उठा के उसके क्वेश्चन कीजिए, उसके बाद आप करोगे खुद ऑटोमेटिकली कॉन्फिडेंस आएगा। Thank you so much. Channel पर नए हो तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें।